नमस्कार, prime tv में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ शिखा मेहरोत्रा। एक तरफ जहां योगी सरकार शिक्षा को लेकर काफी सजग है, शिक्षा व्यवस्था को सुधारने के लिए निरंतर प्रयासरत है, तो वहीं दूसरी ओर प्रयागराज से कुछ और ही तस्वीरें सामने आई हैं, जहां जिला समाज कल्याण विभाग द्वारा एक ऐसा विद्यालय संचालित किया जा रहा है जो किराए के कमरे से संचालित हो रहा है और इसका किराया भी स्कूल के शिक्षक ही देते हैं। देखिए रिपोर्ट।
किराए के कमरे में संचालित हो रहा एक स्कूल। उन्नीस सौ उनसठ से संचालित विद्यालय को नहीं मिला भवन। शिक्षक अपनी तनख्वाह से देते हैं किराया। नहीं दिया किराया, शिक्षकों को नहीं मिलेगा वेतन। कब मिलेगा स्कूल को अपना भवन? एक तरफ जहां योगी सरकार शिक्षा को लेकर काफी सजग है, शिक्षा व्यवस्था को सुधारने के लिए निरंतर प्रयासरत है, तो वहीं दूसरी ओर प्रयागराज से कुछ और ही तस्वीर सामने आई है। यहाँ जिला समाज कल्याण विभाग द्वारा एक ऐसा विद्यालय संचालित किया जा रहा है जो किराए के कमरे में संचालित हो रहा है, जिसका किराया विद्यालय में नियुक्त अध्यापक अपने वेतन से दे रहे हैं। अगर अध्यापक बच्चों को पढ़ाएंगे नहीं तो उन्हें समाज कल्याण विभाग से वेतन नहीं दिया जाएगा। दरअसल ये तस्वीरें जसरा विकास खंड अंतर्गत आने वाले बीरवल ग्राम सभा की है, जहां जिला समाज कल्याण विभाग द्वारा प्राइमरी स्कूल का संचालन किया जा रहा है। इस प्राइमरी स्कूल में आधा दर्जन अध्यापक नियुक्त किए गए हैं, जो किराए के कमरे में विद्यालय का संचालन कर रहे हैं, जिसको लेकर विद्यालय के हेडमास्टर रविशंकर प्रसाद ने बताया कि जिला समाज कल्याण विभाग से सन उन्नीस सौ उनसठ से संचालित हो रहे इस विद्यालय को अभी तक अपना कोई भवन नहीं मिल पाया और इस विद्यालय का किराया तक उन्हें समाज कल्याण विभाग से नहीं मिलता। और तो और बच्चों को पढ़ने के लिए कॉपी, किताब और पेंसिल तक अध्यापक अपने पैसे से लाते हैं, जबकि इस विद्यालय में कक्षा एक से लेकर पांच तक के बच्चों की कुल संख्या करीब एक सौ अस्सी के आसपास की है।
जैसा कि हम बताना चाहते हैं आपको, ये बिरवल गांव का विद्यालय है। यहाँ पर प्राइमरी विद्यालय भी है, उससे उच्च कोटि की यहाँ पर शिक्षा दी जाती है। और यहाँ के जो बच्चे हैं सब उनसे आप पूछ लीजिए, एक नंबर के पढ़ने वाले हैं। और सरकारी स्कूल से भी अच्छी पढ़ाई यहाँ पर होती है। और यहाँ खाने पीने की व्यवस्था जो भी है सुपर व्यवस्था है।
तो वहीं इसी स्कूल के बगल में संचालित हो रहे परिषदीय विद्यालय नौनिहालों की संख्या देखी जाए तो इससे काफी कम है।
ग्रामीणों के मुताबिक प्राइमरी विद्यालयों में जहां दस से पंद्रह बच्चे देखे जाते हैं, तो वहीं जिला समाज कल्याण विभाग द्वारा संचालित इस विद्यालय में सौ से ज्यादा बच्चों की उपस्थिति रहती है और उन्हें दोपहर में एम डी एम के तहत भोजन भी दिया जाता है। पर इस स्कूल की अपनी कोई छत नहीं है। एक तरफ जहां शासन नौनिहालों के अच्छी शिक्षा और बेहतर सुविधाओं के लिए लगातार नई नई योजनाएं ला रही हैं, मगर ये तस्वीरें बड़ा सवाल खड़ा कर रही हैं कि आखिर कब तक इस स्कूल को अपना भवन मिलेगा ताकि नौनिहालों को शिक्षा ग्रहण करने में कोई असुविधा ना हो।
वक्त मैं संगम नगरी प्रयागराज के जिला मुख्यालय से करीब चालीस किलोमीटर दूर बिरवल गांव में हूं और ये मेरे पीछे की तस्वीर है। पहले तो आप इन तस्वीरों को देखिए जो जिला समाज कल्याण विभाग द्वारा संचालित किया जा रहा एक विद्यालय है। अगर विद्यालय की बात की जाए तो किराए के कमरे में यह विद्यालय संचालित हो रहा है। अब इसमें जो सबसे मुख्य वजह है, मुख्य वजह यह है कि यहाँ पर जितने भी शिक्षक हैं, बातचीत में शिक्षकों ने बताया कि इस जो कमरे का, जो भवन का किराया है वो शिक्षक अपने सैलरी से देते हैं। अगर बात की जाए प्राथमिक या उच्च प्राथमिक विद्यालयों की तो निश्चित रूप से यहाँ जो छात्रों की संख्या है वो कहीं ना कहीं उससे ज़्यादा देखने को मिल रही है। जो सबसे बड़ी बात यह है कि जिस तरफ जहाँ शासन देश के नौनिहालों के बात करती है और अगर शहरों की बात की जाए तो शहरों को स्मार्ट सिटी बना रही है, और ये जो तस्वीर है निश्चित रूप से एक बड़े सवाल को खड़ा करती है। हमारे साथ इस विद्यालय के शिक्षक हैं, हम इनसे बातचीत करेंगे कि ये विद्यालय किस तरह से संचालित हो रहा है और इस विद्यालय में किस तरह की चीज़ें हैं जो देश के नौनिहालों को किस तरीके से तैयार कर रहे हैं। सर, ये जो विद्यालय है ये किस तरीके से आप लोग यहाँ पे चला रहे हैं और ये किस तरीके से कौन से संस्था से चल रहा है, कैसे आप लोग चला रहे हैं?
ये हमारा विद्यालय जिला समाज कल्याण द्वारा संचालित होता है और मान्यता भी हमको भी वहीं विभाग द्वारा पहले मिलता है, उसके बाद हमको अनुदान विभाग द्वारा मिलता है, समाज कल्याण द्वारा। तो हमारे यहाँ स्टाफ पांच लोग हैं और हम ये विद्यालय पहले कहीं और चलता था, तो विद्यालय का भवन न होने के कारण फिर हम लोग किराया, चूँकि हम ही अपने वेतन से हम लोग इसका पेमेंट करते हैं, तो फिर यहाँ हम लोगों ने आए, करीब करीब हमको यहाँ आए भी हो गया है छः सात साल। तो हमारा विद्यालय आप संख्या देख रहे हैं, संख्या हमारे यहाँ कम नहीं है बच्चों की। हमारे यहाँ पांच अध्यापक हैं और संख्या अच्छी है। अब रह गई बच्चों की सुविधा की, तो सुविधा में जो परिषदीय विद्यालय में मिड डे मील है या बुक है या ड्रेस है तो वो उनको भी मिलता है, हमारे यहाँ भी मिलता है। हम लोग अब प्रयास करते हैं, दौड़ धूप करते हैं, लेट लतीफ़ हमको कभी मिल जाता है, कभी नहीं भी मिलता है। बाकी चीज़ जैसे और है, पेंसिल वगैरह, रबड़ है, तो कुछ हम लोग बच्चों को अपने जेब से भी खर्च करके देते हैं। और मैनेजमेंट का इसमें कोई रोल नहीं है। मैनेजमेंट तो हमको जब किराया भी नहीं देती है, उसकी बिल्डिंग भी नहीं है, तो वो कहते हैं हमको कुछ मिलता नहीं है, हम कहाँ से दे सकते हैं, आपको सैलरी मिल रही है, आप लोग दीजिए। तो हम लोग अपने जेब से ही सारा करते हैं। और शिक्षा आप देख ही रहे हैं, हम लोग जितना हमसे संभव हो सकेगा या हो रहा है, हम लोग प्रयास करके बच्चों को शिक्षित करते हैं। बच्चे ऐसे परिवार से हैं कि जिनको नितांत आवश्यक है शिक्षा की, या बच्चे कभी नहीं विद्यालय आ पा रहे थे, तो उन बच्चों के लिए हम लोगों ने प्रयास किया कि वो बच्चे आएँ, पढ़ें और समाज में जुड़ें और समाज में आगे जाएं, आगे भविष्य इनका बने। तो बच्चों को हम लोग इस तरह से शिक्षा दे रहे हैं। जो।
बिल्कुल, ये जो तस्वीरें हैं साफ तौर पे एक बड़ा सवाल को खड़ा करती हुई नजर आ रही हैं कि एक तरफ जहां शासन देश के नौनिहालों के उच्च शिक्षा की बात करती है और ये जो तस्वीरें हैं एक बड़े सवाल को खड़ा करती हैं कि आखिर किराए के भवन में देश के नौनिहालों से इतना बड़ा मजाक क्यों। Pawan Patel, prime T V, Prayagraj.